कहते हैं इंसान और जानवर के बीच अटूर प्रेम की डोर रहती है कुछ लोग इन बेजवान जानवरों को जानवर समझते हैं तो वहीं कुछ ऐसे भी लोग हैं समाज में जो रिष्टों से भी बढ़कर इन्हें अपना मानते हैं और अपनत्यों की भावना इनके प्रती बढ़कर कहीं जादा होती है ऐसा ही एक मामला उत्तरप्रदेश की आमबेटकर जिले में देखने को मिला जहां माश्टर नागेंदर के परिवार में एक बकरा पाला गया है जिस बकरे को लगभग नौ साल से उसका जनदिन मनाया जाता है उस बकरे के बच्चे को वो अपने परिवार का सदत से समझते हैं जहां एक तरफ लोग कहते हैं कि बकरे की माँ कब तक खेर मनायेगी तो वहीं नागेंदर जी कहते हैं कि हम बकरे का हर साल जनदिन मनाते हैं और इसकी उम्र की बढ़ुतरी के लिए हम लोग हर बार कामना करते रहते हैं बकरे का नाम मुन्नू रखा गया है उस मुन्नू को बकायदे टोपी लगा करके फूल माला पहना करके और उसके लिए केक काट करके उसको प्यार और दुलार करते हुए पूरा परिवार और पूरा महला एक होता है मुहले वालों को भी पता है कि दुर्गा विसर्जन के दिन मुन्नू का जन दिन होता है इस दिन नागेंदर के घर पहुंच कर पूरा मुहला दावत भी खाता है मुहले के जितने लोग है तो बड़े इनका होता है तो छोला बठूरा नौ साल हो रहे हैं इसका बड़े के साथ यहीं पैदा हुआ था यहीं पैदा हुआ था जिस दिन बिसर्जन कर रहे थे हम उसी दिन पैदा हुआ उसी दिन के हम लोग को बड़े मनाने लगे तो बड़े करते हैं जो है अचाने को यह सब्सक्राइब कर देना चालू कर दिया है उसके बाद जो है सब आते हैं जाली होता है फ़ी जर्ट होने वाद का आद जो है कि टाट सुने की बड़े में खाने के लिए बच्चों की नियुकत काड़ती है। बड़े मनाते हैं, जोपी लगाते हैं, माला पहनाते हैं, उसके बाद इनके नियुकत कताते हैं, जोपने को लेक लोग हैं। बदलाब आते हैं सब खाते हैं छोला बटूला खेट